अगर आपने SSC GD का फॉर्म भरा है तो आ गए यहाँ पर सबसे बड़ी खुशखबरी उन तमाम बच्चों और छात्रों के लिए जिन्होंने यहाँ पर SSC GD का फॉर्म भरा था, क्योंकि यहाँ पर जो है एसएससी का जो नोटिफिकेशन है उसमें यहाँ पर कहा गया है कि अब यहाँ पर पैंतालीस हज़ार बच्चे नहीं, लगभग यहाँ पर चार Lakh बच्चों को यहाँ पर एग्जामिनेशन में पास कराया जाएगा। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, लगभग चार Lakh बच्चे यहाँ पर पास करने वाले हैं। सब कुछ मैं आपको ऑफिशियली विथ प्रूफ सब कुछ दिखाऊंगा। उससे पहले चैनल को Subscribe करें, उसके बगल में एक छोटी घंटी उसे जरूर दबाएं, तभी आपको वीडियो समय पर मिलेगा। व्हाट्सएप Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर आप SSC GD की फ्री ई बुक चाहते हैं तो आज ही TopTak App डाउनलोड करें। वहीं राहुल सर आप सभी के लिए लेकर के आ चुके हैं SSC GD का मैथ क्रैश कोर्स, जिसमें 20 दिनों में 20 चैप्टर यहां पर कराए जा रहे हैं। इस क्रैश कोर्स में आपको PDF, live classes, doubt session, bilingual classes और कंसेप्ट क्लैरिटी सब कुछ आपको मिलेगी। इसकी, इस कोर्स की कीमत थ्री डबल नाइन है और आप इसे TopTak के ऐप पर जो है इसे परचेज कर सकते हैं। और अपने राहुल सर की मैथ क्लासेस जो होती है वो सबसे बेहतरीन होती है और बहुत सारे बच्चे जो हैं ऑलरेडी सिलेक्शन पा चुके हैं इनके थ्रू। अगर आप भी लेना चाहते हैं तो सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए तो हम मेन खबर के ऊपर हम आते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सर जो है फेक जानकारी, गलत जानकारी दे रहे हैं, लेकिन मैं जो भी चीज़ कहता हूँ वो प्रूफ और यहाँ पर जितनी भी चीज़ें होती है वो तथ्यों के आधार पर कहता हूँ। एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है उस पर जो जानकारी हो या फिर ऑफिशियल पीडीएफ नोटिफिकेशन में, तो यहाँ पर देख सकते हैं एसएससी ने जब अपना नोटिफिकेशन यानी कि अपना जब यहाँ पर SSC GD का नोटिफिकेशन लाया था, उसी समय उन्होंने बता दिया था कि हम जो है इस बार कितने बच्चों को यहाँ पर एग्जामिनेशन में पास करने वाले हैं और कितने बच्चे यहाँ पर जो है सेलेक्ट होने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है कोई भी वैकेंसी आपको जो है मिलने वाली है वो सब कुछ इसी में लिखी हुई है। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपके पास जो नोटिफिकेशन है उसमें पेज नंबर 19 के ऊपर आपको जाना होगा और वहाँ पर जो जानकारी लिखी हुई है 13.4 नंबर के ऊपर इसे आप पढ़ना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है the number of candidate shortlisted for PET PST on the basis of merit in the computer based examination will be 8 times the number of vacancy. यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि जो बच्चे यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन देंगे उनको यहाँ पर जो है सेलेक्ट किया जाएगा फिजिकल के लिए, जो कि जितनी वैकेंसी आई है उसका 8 गुना होगा। यानी कि जो वैकेंसी इस बार आई है वो है आपकी पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी, यानी कि 45,284 पोस्ट पे वैकेंसी आई है। अगर आप इसका 8 गुना यानी 8 टाइम्स करेंगे तो यहाँ पर तीन Lakh बासठ हज़ार दो सौ बहत्तर यानी कि तीन Lakh साठ हज़ार लगभग बच्चे यहाँ पर पास करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी है उन तमाम बच्चों के लिए जो यहाँ पर इसका इंतज़ार कर रहे थे।
लेकिन एक डिस्क्लेमर मैं आपको पहले ही बता दूं कि जो बच्चे यहाँ पर पास होंगे आठ टाइम्स, उनका सिलेक्शन फाइनल नहीं होने वाला। फाइनल जो है यहाँ पर पैंतालीस हज़ार बच्चे ही पास किए जाएंगे आखिरी मेरिट लिस्ट में। ये सिर्फ कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में जो बच्चे यहाँ पर पास होते हैं उनका यहाँ पर डाटा दिया हुआ है, और जो आगे जाकर के फाइनल वैकेंसी है वो सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस हज़ार ही है। तो आखिरी सिलेक्शन पैंतालीस हज़ार का ही होगा। ऐसा क्यों किया जाता है वो भी मैं आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि यहाँ पर एट टाइम्स इसलिए लिया जाता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे मेडिकल में फेल होते हैं, बहुत सारे बच्चे फिजिकल में फेल हो जाते हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं यहाँ पर एग्जामिनेशन देने के बाद आगे का प्रोसेस करते ही नहीं है। तो उस केस के लिए जो है रिजर्व में आगे जो है बच्चों को रखा जाता है, धीरे धीरे उन्हें आगे जाकर के छांटा जाता है और आखिरी में जो फाइनल यहाँ पर वैकेंसी है उतने का ही सिलेक्शन यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर याद रखना है कि इस बार जो सिलेक्शन होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में वो होगा तीन लाख साठ हज़ार के लगभग। इसी टाइप की।